नमस्कार, मैं Ravi Kumar, lecturer computer science, GPC Dungarpur. आज के इस वीडियो में पढ़ेंगे SQL Functions और SQL Operators. ये हमारा my SQL chapter है, उसके अंदर दो टॉपिक है और ये हमारा जो सब्जेक्ट है PHP and MySQL CS 310 के अंदर हम पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं। SQL सर्वर के अंदर कई सारे बिल्ट इन फंक्शंस हैं, जैसे स्ट्रिंग्स, न्यूमरिक, डेट, इनके लिए। इनको एक एक करके देखते हैं हम, फंक्शन का नेम क्या है और वो क्या काम करता है। A S C I I, ASCII. ASCII का फुल फॉर्म होता है ऐसे American standard code for information interchange. अब ये होता क्या है, जैसा कि हम जानते हैं कंप्यूटर है वो zero one zero one zero one समझता है बाइनरी। तो हम जब टेक्स्ट लिख रहे हैं, ए बी सी डी लिख रहे हैं या हिंदी में लिख रहे हैं किसी भी लैंग्वेज में, तो उसको कंप्यूटर कैसे समझेगा? तो कंप्यूटर के लिए हर एक चीज़, चाहे इमेज हो, वीडियो हो, टेक्स्ट हो, उसके लिए तो वो बाइनरी है, जीरो है या वन है। तो हर एक जो कैरेक्टर होता है, जैसे कैपिटल ए, तो कैपिटल ए की एक आस्की वैल्यू होती है सिक्सटी फाइव, फिर बी की सिक्सटी सिक्स, ऐसे चलते जाएंगे। तो हर एक अपना डिजिट है, कैरेक्टर है, उनकी सबकी आस्की वैल्यू होती है, हर एक सिंबल की आस्की वैल्यू होती है, क्योंकि कंप्यूटर क्या समझता है, सिर्फ नंबर समझता है। तो आस्की रिटर्न करेगा ASCII value for the specific character. कोई स्पेसिफिक कैरेक्टर है, जब मान लो कैपिटल ए की निकालनी है तो सिक्सटी फाइव निकाल देंगे, तो ये आस्की फंक्शन ये काम करेगा। Char, C H A R, char. अब केयर है वो आस्की का उल्टा काम कर रहा है। आस्की में क्या कर रहा था, उसकी आस्की वैल्यू बता रहा था किसी कैरेक्टर की। कैरेक्टर क्या करेगा, किसी आस्की वैल्यू से कौन सा कैरेक्टर बनेगा वो बताएगा। तो जैसे आपने सिक्सटी फाइव पास किया तो केयर क्या बताएगा कि इससे बनेगा capital A. Char index, char index क्या करता है, एक स्ट्रिंग के अंदर जो सब स्ट्रिंग होती है उसकी पोजीशन बताता है। एक बड़ी सी स्ट्रिंग है, उसके अंदर कोई सब स्ट्रिंग का पता लगाना है हमें कि वो कौन से इंडेक्स से स्टार्ट हो रही है, तो वो केयर इंडेक्स वो रिटर्न करता है। कॉनकेट, कॉनकेट जैसे नाम से पता चल रहा है, ये क्या कर रहा है, दो स्ट्रिंग्स को कॉनकेट करता है। कॉनकेट करने का मतलब होता है ऐड करना।
जैसे सीता राम, दो अलग अलग स्ट्रिंग है, इनको कॉन्केट करेंगे तो सीता राम बन जाएगा। कॉन्केट विथ प्लस, तो प्लस जो सिंबल होता है नॉर्मली अपन ने ऐड करते हैं दो नंबर्स को, दो प्लस दो इक्वल टू चार, तो वैसे अगर स्ट्रिंग के साथ करेंगे तो सुरेश प्लस कुमार सुरेश कुमार हो जाएगा। ठीक है, आगे और भी लगा सकते हैं, मान लो शर्मा और लगेगा तो सुरेश कुमार शर्मा, तो सुरेश प्लस कुमार प्लस शर्मा, तो एक से ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। तो एक तरह से यहाँ पर क्या हो रहा है, ऑपरेटर ओवरलोडिंग कर रहे हैं। कॉन्केट अंडरस्कोर डब्ल्यू एस, ये क्या करता है, सिर्फ कॉन्केट क्या कर रहा था, दो स्ट्रिंग्स को कॉन्केट कर रहा था, लेकिन उसमें क्या हो रहा था, सेपरेशन नहीं आ रहा था बीच में, कंटिन्यू स्ट्रिंग बन रही थी। लेकिन अंडरस्कोर डब्ल्यू एस क्या करता है, कॉन्केट करता है दो स्ट्रिंग को विथ अ सेपरेटर, बीच में एक सेपरेटर आएगा। Data length, data length return करता है number of bytes used to represent an expression. एक एक्सप्रेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए कितने नंबर ऑफ बाइट्स की ज़रूरत है वो रिप्रेजेंट करता है डेटा लेंथ। डिफरेंस, डिफरेंस क्या करता है, दो वैल्यूज होती है उनको कंपेयर करता है और फिर जो डिफरेंस होता है वो रिटर्न करता है। इंटीजर वैल्यू होती है डिफरेंस। फॉर्मेट, फॉर्मेट क्या करता है कि कोई वैल्यू होती है उसको स्पेसिफिक फॉर्मेट में चेंज करता है। Left, L E F T, extract a number of characters from a string starting from left. तो कोई स्ट्रिंग दे रखी है उसमें से लेफ्ट से चालू करेगा और नंबर ऑफ कैरेक्टर्स जितने लेने हैं उतने एक्सट्रैक्ट कर लेगा उसमें से। L E N len, len क्या करता है, एक स्ट्रिंग की लेंथ रिटर्न करता है। लोअर, लोअर क्या करता है कि स्ट्रिंग को लोअर केस में कन्वर्ट करता है। लोअर केस अपर केस होता है ना, सुरेश कुमार लिखा हुआ है, अब सुरेश कुमार कुछ इस तरह से लिखा हुआ है कि एस कैपिटल है, फिर आगे एस कैपिटल के बाद में U R E S H small में है, तो हम अगर लोअर फंक्शन लगाएंगे तो एस भी लोअर लोअर में हो जाएगा, सारे कैरेक्टर लोअर में हो जाएंगे, तो ये लोअर करता है। एल ट्रिम, ट्रिम का मतलब होता है किसी चीज़ को काट के छोटा करना, ट्रिम। जैसे हेयर ट्रिम करवाते हैं हम, तो ट्रिम का मतलब काट के छोटा करना। तो एल ट्रिम का मतलब लेफ्ट से, तो कोई स्ट्रिंग है उसको लेफ्ट से ट्रिम करना है। N char, N char return करता है Unicode character based on the number code. P A T I N D X ये रिटर्न करेगा position of a pattern in a string. कोई स्ट्रिंग है उसमें कोई पर्टिकुलर पैटर्न अपने को निकालना है तो वो रिटर्न करेगा। पैटर्न ऐसा हो सकता है कि हमने कोई स्पेसिफिक कुछ कैरेक्टर्स का सेट ले लिया कि इस तरह से कुछ कैरेक्टर आए, कि कहीं कुछ पैराग्राफ लिखा हुआ, कोई स्ट्रिंग लिखी हुई है, उसमें हम सोच रहे हैं कि कुछ ऐसा है कि ए बी सी डी, ऐसे ए बी सी डी ऐसा पैटर्न आ जाए ए बी सी डी, तो वो पैटर्न कौन सी पोजीशन पर आ रहा है वो रिटर्न करेगा। Quote name, quote name return करेगा Unicode string with delimiters added to make the string a valid SQL delimiter identifier. Replace, replace क्या करेगा, किसी स्ट्रिंग के अंदर कोई सब स्ट्रिंग है उसको रिप्लेस करेगा किसी दूसरी सब स्ट्रिंग से। मान लो कोई स्ट्रिंग है उसमें हमने बताया कि जहाँ जहाँ सुरेश लिखा हुआ है उसको राकेश से रिप्लेस कर दो, तो वो रिप्लेस कर देगा। रेप्लिकेट, रेप्लिकेट, रेप्लिका का मतलब होता है कि एक से ज़्यादा कॉपी बनती है जब रिपीटिशन होता है, तो ये रिपीट करेगा एक स्ट्रिंग को स्पेसिफाइड नंबर ऑफ टाइम्स कि कितनी रेप्लिका हमें इसकी बनानी है। रेप्लिका का मतलब एक तरह से होता है फोटोकॉपी निकालते हैं ना उस तरह से, तो कितनी फोटोकॉपी निकालनी है, तो रेप्लिकेट में बता देंगे कितनी इसकी कॉपी बनानी है स्ट्रिंग की, उतनी बार ही रिपीट हो जाएगी। रिवर्स, रिवर्स में क्या करेगा, एक स्ट्रिंग को रिवर्स कर देगा, जैसे आर ए एम, इसको रिवर्स करो एम ए आर, तो रिवर्स को हम ऐसे समझ सकते हैं कि नॉर्मली अपन क्या करते हैं, लेफ्ट टू राइट चलते हैं, तो रिवर्स में क्या करेगा, राइट टू लेफ्ट चलेगा जब पढ़ेगा तब। जैसे रिवर्स वर्ड ही ले लेते हैं हम, R E V E R S E, तो इसके ऊपर हम रिवर्स फंक्शन लगाते हैं तो रिटर्न क्या करेगा, E S R V E R. फिर राइट, राइट में से क्या करता है, एक्सट्रैक्ट करता है नंबर ऑफ कैरेक्टर्स एक स्ट्रिंग में से, और ये स्टार्टिंग करेगा राइट से। आर ट्रिम, जैसे लेफ्ट एल ट्रिम में क्या किया था, ट्रिम कर रहा था लेफ्ट वाले पार्ट को, और आर ट्रिम क्या करेगा, राइट वाले को। तो एक स्ट्रिंग दे रखी है उसमें से राइट में से काट देगा। मान लो राकेश शर्मा नाम है और एल ट्रिम किया तो एल ट्रिम आर से स्टार्ट होगा, और मान लो हमने राकेश को ट्रिम करना है तो राकेश को ट्रिम कर दिया और राकेश ट्रिम होने के बाद में बचा क्या, शर्मा बचेगा। आर ट्रिम क्या करेगा, राइट से रिमूव कर देगा। तो राइट से अगर शर्मा को रिमूव करना है तो राकेश शर्मा था उसमें शर्मा को रिमूव कर दिया और राकेश बच गया। ठीक है। साउंड एक्स ये रिटर्न करता है four character code to evaluate the similarity of two strings. Space ये रिटर्न करेगा एक स्ट्रिंग में से कितने बार स्पेस कैरेक्टर आया है उसके अंदर, कितनी बार स्पेस आया है। एस टी आर ये रिटर्न करेगा नंबर एज स्ट्रिंग, कोई नंबर है उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना है तो एस टी आर फंक्शन लगाएंगे। ठीक है। जैसे नॉर्मली नंबर होता है, आपने मनी ट्रांसफ़र किया तो मनी ट्रांसफ़र किस तरह से होता है, हंड्रेड, टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड। तो थ्री हंड्रेड क्या मतलब थ्री जीरो जीरो होता है, लेकिन उसको थ्री हंड्रेड बोलते हैं। और अगर थ्री हंड्रेड को हम थ्री जीरो जीरो बोलेंगे तो वो क्या हो गई, एक स्ट्रिंग हो गई। जैसे मोबाइल नंबर है तो मोबाइल नंबर क्या है, एक स्ट्रिंग है। ऐसे नहीं है टेन टेन डिजिट के अंदर कोई अगर मनी होती कि इतने लाख है इतने करोड़ है तो वो नंबर होता है, लेकिन मोबाइल नंबर क्या है, एक स्ट्रिंग है। जैसे ईमेल आईडी होती है वैसे स्ट्रिंग है, एक के बाद एक कैरेक्टर आ रहा है, उसमें हज़ार दो हज़ार से कोई लेन देना नहीं है। तो वो एक स्ट्रिंग के अंदर कन्वर्ट करेगा नंबर को। Stuff, delete a part of a string and then insert another part into the string starting at a specified position. तो स्टफ क्या करेगा, डिलीट करेगा एक पार्ट को स्ट्रिंग में से और फिर इंसर्ट करेगा दूसरा पार्ट स्ट्रिंग के अंदर।
Sub string extracts some characters from a string. Sub string extract करेगा कुछ कैरेक्टर्स स्ट्रिंग में से। Translate return the string from the first argument after the character specified in the second argument are translated into the characters specified in the third argument. तो ये रिटर्न करेगा स्ट्रिंग को first argument of the character, second argument are translated into the character specified in the third argument. Trim, trim remove leading and trailing spaces, वो लेफ्ट से और राइट से दोनों साइड से ट्रिम करेगा। एल ट्रिम लेफ्ट से करता है, आर ट्रिम राइट से, और ट्रिम क्या करता है दोनों साइड से। यूनिकोड, ये रिटर्न करेगा Unicode value for the first character of the input expression. Upper, जैसे लोअर केस में क्या है, लोअर में कन्वर्ट करते हैं, अपर में अपर में कर देंगे। अब इसके बाद में देखते हैं SQL सर्वर में मैथ या न्यूमेरिक फंक्शंस कौन से हैं। अब इसमें है A B S, A B S का मतलब एब्सोल्यूट वैल्यू, ए सी ओ एस का मतलब C O S cosine value, A sine S I N ये साइन वैल्यू रिटर्न करेगा, वैसे टेंजेंट कर देगा। ए टी एन टू मतलब ये arc tangent of two numbers, दो नंबर के बीच में क्या टेंजेंट है क्या एंगल है वो रिटर्न करेगा। एवरेज, एवरेज, एवरेज निकालेगा। सीलिंग, सीलिंग क्या करेगा, smallest integer value that is greater than equal to a number. कोई नंबर दे रखा है उससे जस्ट बड़ा जो इंटीजर वैल्यू है वो सीलिंग। काउंट क्या करेगा, रिटर्न करेगा number of records return by a select query. कोई क्यूरी लगाई है उसमें से कितने रिकॉर्ड आए हैं, मान लो टेबल पर क्यूरी लगाई और पाँच रो आई, तो काउंट क्या करेगा, पाँच बताएगा उसको काउंट करके। कोस क्या रिटर्न करेगा, कोसाइन करेगा किसी नंबर का, कोट, कोटेंजेंट करेगा। डिग्री, ये कोई वैल्यू है रेडियन के अंदर दे रखी है उसको डिग्री में कन्वर्ट करेगा। E X P returns erased to the power of a specified number. ये एक्सप्रेशन होती है ना, तो उसमें कितनी पावर रेज करनी है ई की पावर, वो एक्स, एक्सपोनेंशियल फंक्शन होगा। फ्लोर, ये जैसे सीलिंग था वो कोई नंबर है उससे जस्ट ऊपर वाला इंटीजर बता रहा था, वैसे फ्लोर क्या करेगा, उस नंबर से जस्ट छोटा जो इंटीजर है वो रिटर्न करेगा। लॉग, ये नेचुरल लॉगरिथम होगा किसी भी नंबर का, वो रिटर्न करेगा। लॉग टेन, ये नेचुरल लॉगरिथम होगा किसी नंबर का जहाँ पर बेस टेन होगा। मैक्स, कोई सेट ऑफ वैल्यूज है उसमें से मैक्सिमम नंबर बताएगा। मिन, एक सेट ऑफ वैल्यूज है, पाँच नंबर दे दिया उसमें सबसे छोटा कौन सा है वो बताएगा। पाई, ये रिटर्न करेगा पाई की वैल्यू क्या रहेगा, three point one four. Power, power करेगा कि किसी नंबर को कितनी बार खुद से मल्टीप्लाई करना है, कितनी पावर लगानी है उस पर। रेडियंस, ये डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करेगा। आर ए एन डी, ये रिटर्न करेगा कोई रैंडम नंबर। हमने एक रेंज ले ली कि एक से सौ के बीच में रैंडम नंबर जनरेट करना, तो वो कुछ भी नंबर आता रहेगा। एटी एट आ गया, फिफ्टी सिक्स आ गया, ट्वेंटी थ्री आ गया, कुछ भी रैंडम नंबर जनरेट होता रहेगा। राउंड, ये राउंड करेगा किसी नंबर को specified number of decimal places के लिए। साइन, ये रिटर्न करेगा sine of a number, sine S I N, ये साइन वैल्यू रिटर्न करेगा, कोस साइन जैसे होता है। एस क्यू आर टी, ये क्या करता है, किसी नंबर का स्क्वायर रूट, स्क्वायर, स्क्वायर किसी नंबर का स्क्वायर बताएगा। सम, एक सेट ऑफ वैल्यूज है उनको जोड़ के बताएगा सम। टेन, ये टेंजेंट बताएगा किसी नंबर का। अब डेट फंक्शंस किस तरह से होते हैं, करंट टाइम स्टाम्प, तो टाइम स्टाम्प हमने पढ़ा है। टाइम स्टाम्प में क्या होता है, पहले डेट आती है फिर टाइम आता है, और खासियत ये है कि उसमें कोई बीच में हाइफन वगैरह कोई सिंबल नहीं आता है, कंटिन्यूअसली डिजिट्स आते हैं। जैसे आपने आधार कार्ड बनाया होगा तो आधार कार्ड के अंदर डेट और फिर टाइम, यहाँ तक कि कौन से सेकंड पर बनाए तो वो आपको जनरेट होता है वहाँ पर। डेट एड, तो इसमें कोई डेट या टाइम इंटरवल है वो किसी डेट या टाइम के अंदर हम जोड़ते हैं। डेट डिफरेंस, ये डिफरेंस बताता है दो डेट के बीच में। डेट फ्रॉम पार्ट्स, ये रिटर्न करता है date from the specified part, year, month and day values. Date name, ये रिटर्न करता है स्पेसिफाइड पार्ट किसी डेट का as string. Date part, specified part of date as integer return करेगा। डे, ये रिटर्न करेगा डे ऑफ द मंथ, किसी स्पेसिफाइड डेट है उसके लिए डे कौन सा था। गेट डेट, ये रिटर्न करेगा current database system date and time. Get यूटीसी डेट, ये रिटर्न करेगा current database system UTC date और टाइम। Is date, ये चेक करेगा कि कोई एक्सप्रेशन है वो रिटर्न करेगा one if it is a valid date, otherwise zero. अगर डेट वैलिड है तब वन बताएगा। तो वैलिडिटी चेक करते हैं कि ये डेट की फॉर्मेट में है कि नहीं। Month, return month part of a specified date. कोई डेट है क्या, D D M M Y Y है जैसे, तो उसमें मंथ है कौन सा है, एक से बारह के बीच में, वो बता देगा। सिस डेट टाइम, ये रिटर्न करेगा date and time of SQL server. Year, ये रिटर्न करेगा date year part D D M M Y Y, तो वाई वाई जो है वो रिटर्न कर देगा। अब SQL Operators है, तो ऑपरेटर्स है वो क्या होता है, एक रिजर्व वर्ड होता है या फिर कैरेक्टर होता है, used primarily in an SQL statement where clause to perform operations such as comparison and arithmetic operators. तो ऑपरेटर्स पर नॉर्मली वेयर जो होता है कंडीशन जहाँ पर लगाते हैं वहाँ पर काम में लेते हैं। ये ऑपरेटर्स कुछ इस तरह से है, अरिथमेटिक, कंपैरिजन, लॉजिकल, इस तरह से। मान लीजिए दो वेरिएबल ले लिए ए और बी, और ए की वैल्यू ले ली फाइव और बी की ले ली टेन ले ली, पाँच और दस ले लिए ए और बी की वैल्यू। अब देखते हैं प्लस ऑपरेटर दोनों को जोड़ देगा, पंद्रह आ जाएगा। माइनस क्या करेगा, ए माइनस बी किया तो माइनस पाँच, मल्टीप्लाई कर देगा तो दस और पाँच मल्टीप्लाई पचास, डिवाइड करेगा तो बी को ए से डिवाइड किया तो दो बार। मॉडुलस, मॉडुलस में क्या होता है, रिमाइंडर बताता है, तो बी मॉडुलस ए मतलब बी को डिवाइड करेंगे ऐसे तो कितना आएगा रिमाइंडर, शेषफल कितना आएगा, तो बी में ए का भाग पूरा पूरा जा रहा है तो शेषफल रिमाइंडर क्या रहेगा, जीरो रहेगा। इसके अलावा अगर कुछ दूसरा एग्जांपल लेते, मान लो इलेवन को डिवाइड करते फाइव से, तो रिमाइंडर क्या आता, मॉडुलस क्या आता, वन आता। SQL में कंपैरिजन ऑपरेटर, वही पाँच और दस हमने ले लिए और इसमें कंपैरिजन ऑपरेटर, तो कंपैरिजन में कुछ इस तरह से चेक करेंगे, इक्वल टू, तो इक्वल टू चेक किया तो पाँच और दस इक्वल टू है क्या, नहीं है, तो नॉट ट्रू, फॉल्स हो गया। नॉट इक्वल टू, हाँ बिल्कुल नॉट इक्वल टू है, पाँच और दस है वो नॉट इक्वल टू है तो ये ट्रू आएगा। और लेस देन ग्रेटर देन, इसमें भी अगर वैल्यू इक्वल नहीं है तो ट्रू आएगा। ग्रेटर देन चेक करता है, ए बी से बड़ा है क्या? नहीं है, क्योंकि पाँच तो छोटा है बी से, तो ये नॉट ट्रू। क्या ए छोटा है बी से? ट्रू आ जाएगा क्योंकि पाँच छोटा है दस से। ग्रेटर देन इक्वल टू, या तो बड़ा है या बराबर है, नहीं, not true. Less than equal to, या तो छोटा है या बराबर है, बिल्कुल छोटा है पाँच दस से, तो ट्रू हो जाएगा। नॉट लेस देन, ये फॉल्स हो जाएगा क्योंकि ए तो लेस देन अभी। नॉट ग्रेटर देन, ये सही है क्योंकि पाँच बी से बड़ा नहीं है। SQL में लॉजिकल ऑपरेटर्स, लॉजिकल में ऑल आता है, तो ऑल क्या करता है, ये कंपेयर करता है एक वैल्यू को एक सेट ऑफ वैल्यूज से। एंड, एंड करेगा दो वैल्यूज का एंड करेगा। एनी, एनी ऑपरेटर काम में ले जाएगा, कंपेयर करेगा एक वैल्यू के वैल्यू को to any applicable value, applicable value in the list as per the condition. Between, between operator काम में आएगा, एक सर्च करेगा for values that are within a set of values given the minimum value and the maximum value. Exist, exist check करेगा, सर्च करेगा presence of a row in a specified table that meets a certain criteria, कि ये एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है। In, in operator use to compare a value to a list of literals values that have been specified. Like, like value use करेगा, कंपेयर करेगा वैल्यू को सिमिलर वैल्यू से, लाइक मतलब इसके जैसा। नोट, नोट ऑपरेटर करेगा रिवर्स, जैसे not exist, not between, not in, जैसे हमने अभी देखा ना, not less than, not greater than. और, और ऑपरेटर मल्टीपल कंडीशन को कंबाइन करेगा और के साथ में। इज नल, ये चेक करेगा कि नल है या नहीं है, कंपेयर करेगा नल वैल्यू के साथ। यूनिक, यूनिक चेक करेगा हर एक रो के लिए कि यूनिक है या नहीं है। अगर यूनिक है इसका मतलब नो डुप्लीकेट्स, मतलब उसको प्राइमरी की हम बना सकते हैं। तो ये थे हमारे SQL के फंक्शंस और ऑपरेटर्स। इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you.